हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ मार्केट जैसी पाव भाजी की recipe. तो फ्रेंड मैंने कुछ अलग तरीके से बनाई है और फ्रेंड ये बहुत टेस्टी बनी है। आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए और आप इसे बार बार बनाकर खाएँगे, इतनी अच्छी बनी है ये। मैंने कुछ अपने अलग तरीका यूज़ किया है। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं बनाना। तो फ्रेंड यहाँ मैंने कुछ वेजिटेबल ली है, यहाँ मैंने बंद गोभी ली है आधी, जिसे मैंने काट लिया है। और मैंने गोभी ली है, फूल गोभी वो भी मैंने आधी ली है और एक मैंने गाजर ली है, इसको भी मैंने काट लिया है। तो फ्रेंड सब्ज़ी हम अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो आपको अच्छी नहीं लगती वो आप हटा सकते हैं। और यह मैंने तीन आलू लिए हैं बड़े, और थोड़ी सी मैंने मटर ली है, फ्रेश मटर ली है मैंने, ये मैंने आधा कप ली है। और फिर मैंने छः टमाटर लिए हैं, चार प्याज ली है, चार लिए हैं लहसुन की कली और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। लहसुन आप बढ़ा भी सकते हैं अब ज़्यादा खाते हैं तो। और यहाँ मैंने एक शिमला मिर्च ली, इसे मैंने बारीक काट ली है। या मैंने बड़ी शिमला मिर्च ली है, इसे मैंने बारीक काटा है। तो फ्रेंड सब्जियाँ तो मैंने ये ली हैं, अपने अकॉर्डिंग आप कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितना भी आपकी सब्जी की क्वांटिटी हो। बाकी सब्जियाँ ये मेन है डलती हैं, जैसे सब्जी हमारी बहुत टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड मैंने सब सब्जियों को कुकर में डाल लिया है, पहले मैंने बॉईल करेंगे। तो फिर मैंने शिमला मिर्च को छोड़ के बाकी सब सब्जियाँ डाल ली हैं, जैसे गोभी है, बंद गोभी, मटर, गाजर, आलू मैंने सब डाल ली हैं इसमें। अब मैं डालूँगी इसमें आधा कप पानी। फ्रेंड पानी ज़्यादा नहीं डालते हैं, सब्ज़ी पानी वैसे ही छोड़ती हैं। अब मैं डालूँगी इसमें नमक। तो फ्रेंड नमक अब डाली टेस्ट के अकॉर्डिंग, मैं डाला है एक चम्मच। अब मैंने रख दूँगी बॉईल करने के लिए मैं। तो फ्रेंड यहाँ मैं रख रही हूँ बॉईल करने के लिए। और फ्रेंड इसमें हम लेंगे छः सीटी तेज़ गैस पर, सब्जी हमारे इतने बॉईल हो जाती हैं। तो फ्रेंड इतने में मैं टमाटर प्याज चॉप कर लेती हूँ मैं। तो फ्रेंड मैंने यहाँ टमाटर लिए हैं देसी वाले। तो फ्रेंड ये चॉपर है, तो मैं पहले प्याज चॉप कर रही हूँ। मैं बहुत बारीक प्याज चॉप करनी है हमें। तो फ्रेंड अगर प्याज बड़ी है तो आप दो लीजिए, मेरी छोटी पहले मैंने चार ली हैं। तो देखो मैंने बारीक प्याज चॉप कर ली है, हमें इतनी ही बारीक करनी है पाव भाजी के लिए। और फ्रेंड सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। और यहाँ मैंने ये टमाटर भी चॉप कर लिए हैं सारे चॉपर में। और यहाँ मैंने जिंजर गार्लिक को ग्रेट कर लिया है। अब मैं ये तैयारी करके मैं यहाँ रख ली है। सब्जी मेरी फ्रेंड बॉयल हो गई है, देख सकते हैं आप। अब इन्हें मैश कर लूँगी। अभी चमचे से अच्छे मैश नहीं हो रही है, तो यहाँ मैंने मैसर लिया है। ये मैं ये मैं वुडन का मैसर है, तो इस तरीके से मैं मैश कर लूँगी। फिर मार्केट वाले सब्जियों को मैश करते हैं, सब्जियाँ खड़ी खड़ी अच्छी भी नहीं लगती सब्जी भाजी में, तो अच्छे से मैश कर लेंगे हम बिल्कुल बारीक। देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। तो फ्रेंड मैंने सब्जियाँ बिल्कुल मैश कर ली हैं अच्छे से। अब हम तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ मैंने घी लिया है, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर सब्जी भाजी की घी में या बटर में ही अच्छी लगती है। तो फ्रेंड ये सब्जी बनाऊंगी मैं दो स्टेज में। तो हम अभी हम तैयारी कर रहे हैं पहले मसाला बनाने की। तो फ्रेंड यहाँ मेरा देखिए, यहाँ मेरा घी गर्म हो गया है। यहाँ मैं प्याज यूज़ करूँगी आधी। तो फ्रेंड प्लीज़ ध्यान से सुनिए मेरी recipe को। हमें ये बनानी है दो स्टेज में, तो हम अभी तैयारी कर रहे हैं पहली स्टेज की। तो यह मैंने अभी डाल दी है, आधी प्याज डाल दी है, आधी को मैं बाद में यूज़ करूँगी। अब बताऊँगी कि मैंने कैसे करना है वो यूज़। तो उसको मैं अच्छे से भून लूँगी प्याज को।
अब मैं डालूँगी इसमें शिमला मिर्च जो मैंने बारीक काट ली थी। और फ्रेंड शिमला मिर्च बॉयल बिल्कुल नहीं करें, बॉयल करने से शिमला मिर्च टेस्ट ख़राब हो जाता है। मैं काट के ही डालना चॉप करके, तभी का अच्छा फ्लेवर आता है हमारी भाजी में। तो उनको हम भून लेंगे अच्छे से। अब मैं डालूँगी इसमें जिंजर गार्लिक का जो मैंने अभी रखी थी ना ग्रेट करके, तो आधे डालूँगी अभी, आधे मैंने बचा लिए हैं वो नेक्स्ट टाइम के लिए। तो मैं भून लूँगी इस मसाले को अच्छे से, शिमला मिर्च और प्याज को। आप देख सकते हैं। अब फिर मैं डालूँगी इसमें अपने टमाटर। तो फ्रेंड टमाटर भी डालने हैं आधे, आधे हमें अभी छोड़ देने हैं। इस तरीके से टमाटर डालने हैं हमें। इन टमाटरों को भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं प्याज और शिमला मिर्च के साथ। अब मैं डाला इसमें हल्दी पाउडर वन फोर टी स्पून। हल्दी इसमें बहुत कम यूज होती है फ्रेंड। अब मैं डाला धनिया पाउडर एक चम्मच। और मैं डालूँगी इसमें देगी मिर्च पाउडर, मैंने डाला है थोड़ा सा भी डाला है, बाद में भी डालेंगे। और थोड़ा डाला है नॉर्मल मिर्च का पाउडर और डाला थोड़ा सा डाला है गरम मसाला। और फिर मैं डालूँगी इसमें Pav Bhaji Masala. तो फ्रेंड अभी मैं इतना डालना है, कम डालना है, आधा बाद में डालेंगे तो प्लीज़ पूरा एक संग में डाल दीजिए इसमें। ये मैं दो बार में डालना है, तो अपने टेस्ट अकॉर्डिंग अब जितना मैं डालना उसका आधा डालिए। तो यहाँ डाला है मैंने डेढ़ चम्मच। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी मसालों, मसाले के साथ सब्जी को। तो फ्रेंड देख सकते हैं सब्जी हमारी देखने में अभी कितनी अच्छी लग रही है। और फ्रेंड ये बहुत टेस्टी बनी है, अब प्लीज़ ज़रूर बनाइए, इसे बार बनाए खा सकते हैं सब्जी को। सर्दियाँ हैं, सब्जियाँ भी इतनी अच्छी अच्छी आ रही हैं, तो आप बना सकते हैं भाजी की सब्जी। देखिए हमने अब घी छोड़ दिया है ग्रेवी ने हमारा, देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से मैश हो गए हैं टमाटर भी। तो फ्रेंड मैं डाल दूँगी इसमें अपनी भाजी जो मैंने अभी मैश करके रखी थी। जी बिल्कुल अच्छे से मैश हो गई है। और आपको कम मैश लगे तो और मैश कर सकते हैं आराम से, अगर ज़्यादा मैश आपको अच्छी लगती है तो। इस तरीके से देखिए आप, मैं मिक्स कर लूँगी मसाले को इसके साथ। तो फ्रेंड ये भी हमारा तैयार हुआ है पहले स्टेज का मसाला। जो मार्केट वाले होते हैं वो सब्जी को ऐसे ही बना के रखते हैं, जब हम खाते हैं तो फिर से वो तड़का ला के मैं देते हैं। तो फ्रेंड यहाँ हमने पानी डाल लिया है मैंने। आपको अगर जैसे भी गाढ़ी पतली भी अच्छी लगती है उस अकॉर्डिंग हम पानी डाल सकते हैं। अब इसे मैं और मैं थोड़ा मैश कर लूँगी अच्छे से। मुझे थोड़ा सब्जी खड़ी खड़ी नजर आ रही थी, आलू तो मैंने और अच्छे से मैश कर लिया है। देख सकते हैं सब्जी हमारी इसकी तैयार अभी तैयार नहीं हुई है, अभी पहली स्टेज बनी है। अब मैंने दोबारा कढ़ाई में घी लिया है और डाला है Butter. तो फ्रेंड इसमें डाला है Butter भी डाला है मैंने इस बार, तो मैंने Butter डाल दिया है। ये डायरेक्ट Butter डालने से Butter कढ़ाई जल जाता है, तो घी से थोड़ा सही होता है, वो जलता नहीं है। अब मैं डाल दूँगी प्याज पूरी अपनी। तो फ्रेंड जो मैंने प्याज चॉप की थी मैंने पूरी डाल दी है, आधी प्याज डाल दी, आधी अब डाल दी है। उसको अच्छे से भून लूँगी प्याज को, वो रेड होने तक। अब डाल दूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट जो मैंने अभी बचा के रखा था थोड़ा सा, वो भी मैंने डाल दिया है। इसको भून लूँगी अच्छे से मैं घी घी Butter में। देखिए प्याज हमारी अच्छे से लाल हो गई है। अब मैं डालूँगी इसमें देगी मिर्च पाउडर। तो फ्रेंड इससे हमारा सब्जी में बहुत अच्छा कलर आता है। देगी से बिल्कुल भी सब्जी हमारी तीखी नहीं होती है, कलर बहुत अच्छा आता है, क्योंकि Pav Bhaji थोड़ी रेड अच्छी लगती है। तो मैं डाला इसमें एक चम्मच भर के बड़ी चम्मच कश्मीरी चिली पाउडर और, और टमाटर डाल दिए मैं। टमाटर जो बचे हुए थे ना आधे वाले डाल दिए, आधे मैंने अब डाल दिए हैं। तो इनको मैं अच्छे से भूनने दूंगी, टमाटरों को भी अच्छे से मैश कर लूँगी।
सब्ज़ी तो कितना अच्छा कलर लग रहा है, अभी से हमारी ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है देखने में। अब फिर मैं डाला है Pav Bhaji Masala. तो फिर अब मैं डालना है जो हमें फाइनल करना है सब्ज़ी को तो अब जो जितना भी आपको कम लगे डाल दीजिए। मैंने फिर डाला है एक चम्मच भर के। तो आप जितना अकॉर्डिंग कम ज़्यादा जितना अच्छा लगता है आपको सब्ज़ी तीखी या कम तीखी तो डाल सकते हैं अकॉर्डिंग। मसाला हमारा भुन गया है, देख सकते हैं आप, घी भी छोड़ दिया है इसमें। अब मैं डाल दूँगी इसमें भाजी अपनी। तो फ्रेंड अब जो हमारी फाइनल सब्ज़ी बन रही है, और फ्रेंड इस तरह से भाजी हमारी बहुत टेस्टी बनती है, आप देख सकते हैं। अभी कितना अच्छा कलर आ रहा है इसका, देख सकते हैं आप मिलाने के बाद। तो फ्रेंड अब इस तरह ज़रूर भाजी बनाइए, बिल्कुल टेस्टी आपको आपको मार्केट वाली भाजी को आपको खाना भूल जाएँगे। अब इस तरह से बनाएँगे सब्जी तो अपनी। थोड़ी सी इसमें बॉयल आने देंगे हम। थोड़ा डाल दिया मैंने पानी। ये थोड़ी सी ज़्यादा गाढ़ी भी अच्छी नहीं लगती है, तो थोड़ा सा मैं थोड़ा पतला कर लूँगी इसे इस तरीके से, देखिए आप। तो फ्रेंड भाजी हमारी बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड आपको सब्जी देखने में कैसी लग रही है? फ्रेंड ये बहुत टेस्टी बनी है। थोड़ा सा मैं डाल दिया हरा धनिया गार्निशिंग के लिए, मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड देखिए मेरी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। आप प्लीज़ इसे ज़रूर बनाइए। सर्दियाँ हैं, बहुत सी सब्जियाँ वेजिटेबल भी आ रही हैं सर्दियों में, आप बनाकर खाइए। तो फ्रेंड हम सब्जी मेरी बनकर तैयार हो गई है। देखिए मैंने पाव भी सेक लिए हैं और फिर प्याज भी काट ली है, नींबू भी रख दिया। तो फ्रेंड आप आप भी प्लीज़ खा लीजिए, ये बहुत टेस्टी बनी है। इस स्टाइल से बनाइए आप, डबल तड़के से तो बहुत टेस्टी बनेगी। फिर आपको मैं एक दिखाती हूँ इस तरीके से आप खाइए। देखो आपके मुँह पानी भी आ गया होगा ना। तो फ्रेंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फ्रेंड वीडियो को पूरा देखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।